भाई सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल review Wallah को और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा लेटेस्ट रिव्यूज़ वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हे गाइस व्हाट्सअप, तो यार कैसे हो आप सब लोग। तो मैं आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके और हमारे प्यारे से चैनल review Wallah पे, जहां पे मिलती है आपको बेहतरीन रिव्यूज़, एक्सप्लेनेशंस, ट्यूटोरियल्स और भी बहुत कुछ। तो चलिए दोस्तों, आप जैसा कि स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है, बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। आज के इस वीडियो में review Wallah रिव्यू करेगा एक बहुत ही बेहतरीन किताब के बारे में। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, chapter wise, topic wise, question solution, chemistry for medical entrances के लिए ही। तो ये बहुत ही अच्छी किताब है ये, और मैंने कुछ टाइम पहले ही इसे देखा था, तो मैंने सोचा क्यों ना अपने व्यूअर्स के लिए, अपने ऑडियंस के लिए इसका एक डिटेल रिव्यू, एक डिटेल एनालिसिस किया जाए कि ये बुक है कैसी, इसमें क्या प्लस है, क्या माइनस है, क्या प्रोज है, क्या कॉन्स हैं इसके, और किस तरह से इसमें अरेंजमेंट दिया गया है चीज़ों का। मान लीजिए कि क्वेश्चंस कैसे हैं, उसका एक्सप्लेनेशंस दिया है कि नहीं दिया है, आंसर की है कि नहीं है, वगैरह वगैरह। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसलिए गाइज़ वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, और अगर इनकेस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग जाती है तो प्लीज़ इसे लाइक तो करिएगा ही, और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, क्योंकि आपका आशीर्वाद ही हमारे लिए सब कुछ है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आ, बिल्कुल ये बुक है Arihant chapter wise, topic wise, question solutions, chemistry for medical entrances, 2015 से लेके 2005 तक की एडिशन है, और हाईली यूज़फुल है C B S E, I P M T, AIIMS and other medical entrance examinations. तो दोस्तों मैं आप लोग को एक बार बहुत अच्छे से बता देना चाहता हूँ, ये जो किताब है ये स्पेशली मेडिकल एंट्रेंसेस एग्ज़ाम्स के लिए है। हालांकि ये जेई मेंस के लिए भी इम्पॉर्टेंट है, लेकिन जेई एडवांस तक का लेवल इसमें नहीं दिया गया है। तो इनकेस से जो भी बच्चे या जो भी कैंडिडेट्स जेई एडवांस की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इस बुक के पीछे बिल्कुल ना जाएं, क्योंकि इस बुक का लेवल उस लेवल तक का नहीं है जो जेई एडवांस का लेवल है। ठीक है, तो अगर आपको नीट के लेवल का प्रिपरेशन करना है या जेई मेंस के लेवल का, तो ये बुक आपके लिए बहुत ही बेस्ट होने वाली है और बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। राइटर इसकी प्रीति गुप्ता, arihant पब्लिकेशन है, आप जैसा जान सकते हैं बहुत ही फेमस पब्लिकेशन है और काफ़ी चर्चित पब्लिकेशन है ये। ठीक है, तो साइड कवर देखते हैं। यहाँ पे आपको arihant की मार्किंग मिलती है, chapter wise, topic wise, question solution, chemistry, medical entrances 2015 से 2005, प्रीति गुप्ता। यहाँ पे लोगो है, अगर इस बुक के बैक कवर के बारे में बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप एमआरपी देख सकते हैं, छः सौ पचास रुपये की एमआरपी है इस पर, लेकिन मार्केट में आपको आसानी से दस या पंद्रह परसेंट डिस्काउंट पे आपको ईज़िली अवेलेबल हो जाएगा। कोड है बी ज़ीरो नाइन एट, तो कोड अगर आप चाहो तो ले सकते हो। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, इनकेस अगर ये बुक आपको मार्केट में परचेज़ करनी हो तो आप इसकी जेन्युइन कॉपी परचेज़ कर सकें। ये बार कोड भी आप स्कैन कर सकते हो, ठीक है। arihant प्रकाशन मेरठ की प्रकाशन है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस पब्लिकेशन की बाकी सारी भी बुक्स आती हैं, जैसा कि एक्सप्लोरिंग बायोलॉजी वॉल्यूम वन है for medical entrances, biology volume two, chemistry, chemistry volume one, physics, मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों के तीनों सीक्वेंस आपको arihant की मिल जाएंगे। यहाँ पे बात करें ऊपर के उस पर तो थोड़ा सा मैं आपको ऐसे दिखाता हूँ, थोड़ा सा आप मोबाइल को लैंडस्केप मोड पे कर लेना, ठीक है। Chapter wise topic wise question ये एक दिया है कि ये बुक में क्या प्लस है क्या माइनस है किस तरह से, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आइए इस बुक को ओपन करते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या है। तो let's begin. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बुक का फ्रंट कवर है, ठीक है। Chapter wise topic wise question solutions. तो फ्रंट कवर काफ़ी अच्छा है, पेज काफ़ी वाइट्स हैं और बहुत ही वाइट पेज है और बहुत ही स्मूथ है। पेपर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है बुक के हिसाब से देखा जाए तो। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कुछ एक्सप्लेनेशंस दिया गया है कि क्या है इस बुक में, ठीक है। I S B N code है, प्राइस है, सेल्स सपोर्ट ऑफिस, मतलब वगैरह बुक के पब्लिकेशंस जो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू है वहाँ से चीज़ें इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे दोस्तों ये प्रीफेस है, आप देख सकते होंगे ये प्रीफेस दिया है, तो काफ़ी अच्छा है, ये पब्लिशर ने इसे पब्लिश किया है। तो द मोस्ट अवेटेड थिंग, अब हम आ चुके हैं कंटेंट्स के ऊपर। तो यार देखो यहाँ पे कंटेंट्स हमें मिल जाते हैं। पार्ट फर्स्ट आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे मेंशन है based on class eleventh N C E R T, ठीक है। तो ये पार्ट फर्स्ट है इसका। हाँ, एक बात ध्यान देने की ज़रूरत है कि ये जो किताब है स्ट्रिक्टली एन सी ई आर टी को फॉलो करती है। मैं फिर से कह रहा हूँ, ये बुक स्ट्रिक्टली एन सी ई आर टी को फॉलो करती है। तो अगर आप एन सी ई आर टी की टेक्स्ट बुक पढ़ रहे हो तो ये आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाली लगी है, होने वाली है, क्योंकि जो आप एन सी ई आर टी में पढ़ रहे हो वही सेम चीज़ कहीं ना कहीं आपको ये मिलती जुलती लगेंगी, ठीक है। तो हो सकता है इसकी थियरीज जो दो चार पन्ने की दी हैं वो भी एन सी ई आर टी से मिले, तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो ये इलेवेंथ का कंटेंट्स है, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो।
थोड़ा सा गला मेरा ख़राब है, ठीक है, तो प्लीज़ माफ़ी चाहता हूँ उसके लिए। थोड़ा सा आप वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करके देखना तो काफ़ी बेटर होगा। पार्ट सेकेंड है दोस्तों, based on class twelfth N C E R T पे बेस्ड है ये। थर्टी टू चैप्टर्स हैं इसमें। फाइनली हमें मिल जाता है question asked in C B S E A B M T two thousand fifteen. चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ से दोस्तों चैप्टर की शुरुआत हो चुकी है। तो मैं कोई एक चैप्टर यहाँ पे पिकअप करूँगा और उस चैप्टर की एक डिटेल रिव्यू करूँगा कि उस चैप्टर में सिनेरियो कैसा है, क्वेश्चंस किस तरह से दिए गए हैं और वहाँ क्या मतलब अरेंजमेंट कैसा है, थियरी कैसी है, एग्जांपल्स दिए हैं कि नहीं, वगैरह वगैरह। तो चलिए कोई भी एक चैप्टर चूज़ करते हैं यहाँ पे। चलिए मैं चूज़ करता हूँ इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री थ्री फिफ्टी थ्री। बस आने वाला है, don't worry. हाँ तो दोस्तों यहाँ पे हम आ चुके हैं चैप्टर नंबर सेवनटीन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। ये ट्वेल्थ का चैप्टर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। neet exam में तो दो क्वेश्चंस यहाँ से फिक्स्ड हैं, बहुत अच्छे क्वेश्चंस आते हैं और क्वेश्चंस के लेवल काफ़ी अच्छे होते हैं इसमें। और जेईई मेंस की बात करें तो वहाँ के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चैप्टर सेवनटीन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, इसकी एक यहाँ पे आप देख सकते हैं क्विक रिव्यू लिखा है। Quick review in the sense means कि जैसे कि एक चैप्टर का एक ओवरव्यू, जैसे कि मान लो फालतू की लैंग्वेज, कॉमन चीज़ें, प्रैक्टिकल चीज़ें, बकवास टाइप का कुछ दिया नहीं इसमें। To the point, direct definitions, फॉर्मूले, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स, उन्हीं पे फोकस किया गया। तो आप देख सकते हैं ये क्विक रिव्यू है। और बिल्कुल यहाँ पे देखें छोटे छोटे हेडिंग्स दिए गए हैं, conductance, specific conductance, equivalent conductivity, molar conductivity, और छोटा सा क्या कहता हूँ ये हेडिंग टाइप का हेडिंग दिया है और फिर एक दो लाइन एक्सप्लेन किया गया है और फिर उसके बाद एक छोटा सा फार्मूला दिया गया है। तो ये बहुत ही बेहतरीन चीज़ है यार, क्योंकि अगर हम कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम्स की बात करें तो हमारे पास थ्योरी पढ़ने का हर बार उतना टाइम नहीं रहता है। तो ये बहुत ही बेहतरीन चीज़ है कि छोटा सा थ्योरी टू the point चीज़ों को ऑब्जेक्टिव इसी को कहते हैं कि अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो तो वहाँ पे ऑब्जेक्टिव अप्रोच बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कि आप ऑब्जेक्टिव तरीके से पढ़ाई करो, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे वही चीज़ें हैं कि डायरेक्ट डेफिनेशन दिया है, फार्मूला दिया है एंड it's it. अच्छी बात है। तो थ्योरी बहुत लंबी चौड़ी नहीं दी गई है, काफ़ी टू the point और स्ट्रेट फॉरवर्ड थ्योरी है, फॉर्मूलेस दिए गए हैं बीच बीच में, ठीक है।
और यहाँ पे इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपको दिख रहा होगा। इलेक्ट्रोकेमिकल सेल फॉर्मूले भी दिए गए हैं और डिफरेंस वो भी दिया गया है, ठीक है। छोटे छोटे थियरी बहुत लेंदी नहीं दी गई है, बहुत अच्छी बात है। Theory to the point straight forward दी गई है। तो मैं एक बात आप लोग को बहुत अच्छे से क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये बुक आप तभी परचेस करिएगा जब आपकी थियरी पे कमांड हो जाए। हालांकि आप डायरेक्ट इसे पढ़ सकते हो, लेकिन एक चीज़ों को डिटेल व्यू में समझना बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा। तो आप एक बात का ध्यान रखना कि अगर आपको अच्छे से इस बुक को क्लियर करना है तो फिर आप एक अच्छी डिटेल बुक ले लेना। मैंने रिव्यू किया है ओपी टंडन की केमिस्ट्री की, मैंने review wallah पे वो वीडियो डाला है, तो आप जाके उस वीडियो को एक बार देखिएगा। Physical chemistry, inorganic chemistry, organic chemistry, मैंने तीनों बुक्स की डिटेल रिव्यू की है, तो आप उस वीडियो को जाके ज़रूर देखिएगा कि वो बुक कितनी अच्छी है थियोरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। तो प्लीज़ उसको देखिएगा और उसको शेयर भी ज़रूर करिएगा, ठीक है। चलिए आते हैं क्वेश्चंस पे। तो यहाँ पे हमारी थ्योरी ख़त्म हो जाती है। थ्योरी बहुत लंबी नहीं है, मुश्किल से एक या दो पन्ने की, आप जैसा कि देख सकते हैं, एक इधर है एक इधर है, ठीक है। यहाँ पे topic one question and answer start है। दोस्तों एक बात का ध्यान देना कि यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, पी वाई क्यूज़। कहीं ना कहीं किसी ने पहले जो मेडिकल एग्ज़ाम्स होते थे, मान लीजिए पहले हर स्टेट वाइज होता था, तो मतलब मेडिकल एग्ज़ाम्स में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं मेडिकल हिस्ट्री में, मैक्सिमम जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो यहाँ मेंशन है, ठीक है। तो ये देखो, मान लो इलेक्ट्रोलाइट्स एंड इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस एक टॉपिक है, तो उस पर क्वेश्चंस दिए गए हैं, आप देख सकते हो 14 में 13, 12, 11, मतलब एक सिस्टमेटिक वे में क्वेश्चंस आंसर अरेंज किए गए हैं, सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं टू द पॉइंट. तो आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ से हमें 33 क्वेश्चंस हैं इस टॉपिक से, तो ये बहुत अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं, electrochemical series, electrode potential, E M F. तो यहाँ से भी क्वेश्चंस आपको मिल जाते हैं, टॉपिक 2 है। तो जैसा कि दोस्तों इस बुक का नाम है चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज, तो ये बहुत ही बेहतरीन है, क्योंकि पढ़ाई अगर आप टॉपिक वाइज करो यार तो बहुत ही बेहतरीन होता है। अक्सर हम यूनिट वाइज करते हैं या चैप्टर वाइज, लेकिन अगर चीज़ें हमें टॉपिक वाइज अरेंज्ड मिल जाएँ तो ये बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बेहतर भी है, ठीक है। तो टॉपिक 2 है, ऑलमोस्ट काफ़ी अच्छे खासे क्वेश्चंस दिए गए हैं यहाँ पे।
बिल्कुल आप देख सकते होंगे सिक्सटी सेवन क्वेश्चंस दिए गए हैं इस सेक्शन से, ठीक है। तो ये बहुत ही बेहतरीन है। देखो यार एक बात बहुत अच्छी है इस बुक में कि जो भी मान लो एक चैप्टर है उसमें एक चैप्टर में सब कुछ तो इम्पोर्टेंट नहीं होता एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, लेकिन कुछ दो चार टॉपिक्स हैं जो काफ़ी वेटेज रखते हैं और वहीं से क्वेश्चंस उठा के पूछ देता है हर बार एग्ज़ाम में। तो ये सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पे इस बुक में चीज़ों को टॉपिक वाइज क्लासीफाई किया गया है। मान लो टॉपिक फर्स्ट है, टॉपिक सेकंड है। टॉपिक फर्स्ट जो था उस पर ऑलमोस्ट थर्टी फोर्टी क्वेश्चंस हैं। टॉपिक सेकंड जैसा कि आपने देखा वहाँ पे भी लगभग साठ सत्तर आप देख सकते हो, सड़सठ क्वेश्चन हैं, सिक्सटी सेवन। टॉपिक थ्री की बात करें तो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे electrolysis and its quantitative aspects, batteries, fuel cells, corrosion, एक मिक्सअप टॉपिक है, ठीक है। तो ऑलमोस्ट यहाँ पे आपको हम्म, सिक्सटी वन क्वेश्चंस, तीन चार टॉपिक्स हैं। जो मैंने कहा ना कि सब कुछ इम्पोर्टेंट नहीं होता एक चैप्टर में, लेकिन कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। तो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं क्वेश्चंस वहीं से बनाते भी हैं, ठीक है। तो यार आंसर्स की बात करें तो आंसर की दिया गया है, आप देख सकते हैं आराम से। तो topic first, topic second, topic third, तो यहाँ पे सारे आंसर की दिए गए हैं। अगर आप क्वेश्चन सॉल्व करके आप डायरेक्ट चाहो इससे अपना मैच कर सकते हो। तो यार एक बात बहुत अच्छी है जो सबसे मेन अब आती है वो है एक्सप्लेनेशंस, जो इस बुक को सबसे बेस्ट बनाती है अपने क्लास में, कि यहाँ पे हर एक क्वेश्चंस के एक्सप्लेनेशंस दिए गए हैं। जैसे कि मान लो कि आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो वो आप अपने तरीके से कर रहे हो, लेकिन अगर उस क्वेश्चंस का एक्सप्लेनेशन मिल जाता है तो आपको ये पता चलता है कि यार ये क्वेश्चन इस तरीके से भी सॉल्व हो सकता है, या अगर आप लेंदी सॉल्व कर रहे हो तो हो सकता है उसका कोई शॉर्ट मेथड भी हो, या आप शॉर्ट करने की सोच रहे हो तो हो सकता है वो लेंदी। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि एक्सप्लेनेशंस हों, क्योंकि अगर एक्सप्लेनेशंस रहेंगे तो आप एक सेल्फ एनालिसिस किया जा सकता है कि भाई मैं किस तरह से काम कर रहा हूँ, मैं किस तरह से पढ़ाई कर रहा हूँ, किस तरह से मुझे क्वेश्चंस ये सॉल्व होने चाहिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक्सप्लेनेशंस हैं, ठीक है, तो सबसे अच्छी बात है ये। तो हर एक क्वेश्चंस का एक्सप्लेनेशन दिया गया है। एक बात और है कि बहुत सारी ऐसी बुक्स हैं, मैंने रिव्यू किया था डीसी पांडे का, डीसी पांडे फिजिक्स की part first and part second. तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो review wallah चैनल को सब्सक्राइब करिए और उस वीडियो को जाकर देखिए। वहाँ पे क्या है कि जैसे क्वेश्चंस तो दिए गए हैं लेकिन हर एक क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन नहीं है, बिल्कुल हर एक क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन नहीं है। तो कहीं ना कहीं एक अगर एवरेज स्टूडेंट की बात करें तो उसके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है। लेकिन यहाँ पे बात है कि हर एक क्वेश्चन का एक अच्छा खासा सिंपल एक्सप्लेनेशन दिया गया है, तो एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। तो हम देख सकते हैं एक्सप्लेनेशन यहाँ पे सब कम्प्लीटली गिवन है।
हम्म। हर एक क्वेश्चंस का एक्सप्लेनेशन दिया गया है बहुत अच्छे तरीके से। आप वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दीजिएगा क्योंकि थोड़ा सा गला ख़राब है इसलिए। तो ये आप देख सकते होंगे हर बुक का एक बेहतरीन एक्सप्लेनेशन दिया है, सॉरी हर क्वेश्चंस का। तो यहाँ पे ख़त्म हो जाता है चैप्टर, ठीक है। तो इसी तरह से 32 चैप्टर्स हैं पूरे बुक में एनसीईआरटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये बुक हो जाती है लास्ट पार्ट। तो दोस्तों, फ्रेंड्स, टीचर्स, ये रही इस बुक की एक डिटेल्ड रिव्यू, review wallah की तरफ से। बहुत ही बेहतरीन बुक लगी मुझे, जैसा कि इसका नाम है चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज, तो इसने बखूबी काम किया है अपने टॉपिक वाइज पोर्शन पे कि आखिर इस बुक को हम टॉपिक वाइज क्यों कहें। तो इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है इस पर। जो भी एक चैप्टर्स हैं उसके जो मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन्होंने इनको सेपरेट किया है और उस पर जितने भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस पूछे गए हैं उस टॉपिक से उन्होंने इसको इसमें मेंशन किया है। तो ये बहुत ही बेहतरीन चीज़ लगी मुझे। साथ ही साथ इसकी प्रिंटिंग क्वालिटी बहुत अच्छी है, स्पेशियस है, थोड़ा सा जो लिखावट है इसकी वो भी स्पेशियस है। लास्ट में आपको कुछ क्वेश्चंस भी मिल जाते हैं, मैं आई थिंक दिखाना आपको भूल गया हूँ। अपेंडिक्स में भी वन सेकेंड, हाँ ये देखिए, questions asked in C B S E A I P M T 2015। तो क्वेश्चंस हैं, डायरेक्ट हैं। खैर ये इतना तो आपको वही क्वेश्चंस में ही मिल गया होगा। ये आई थिंक एक्सप्लेनेशन है उसका। हम्म, ठीक है। तो review wallah को ये बुक बहुत अच्छी लगी और review wallah इसे 5 में से 4.5 स्टार ज़रूर देगा। अगर आपको थोड़ा सा अपने प्रिपरेशन को एस्ट करना है, थोड़ा सा एक्यूरेसी बढ़ानी है और सिलेक्शन के चांसेस बढ़ाने हैं, चाहे वो नीट का एग्ज़ाम हो या जेईई मेंस हो, तो आप इस बुक को ज़रूर परचेज़ करिए। बहुत ही अच्छी किताब है, arihant पब्लिकेशन की है, इसमें कुछ सोचना नहीं है। तो मुझे ये बुक बहुत अच्छी लगी, हर तरफ से बेटर है, ठीक है। आई थिंक आपको ये बुक ज़रूर परचेज़ करनी चाहिए अगर आप नीट के एस्पिरेंट हो तो स्पेशली। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट के साथ। वो अनबॉक्सिंग भी हो सकता है, रिव्यू भी हो सकता है, ट्यूटोरियल भी हो सकता है, क्योंकि review wallah एक मस्ट है चैनल है, ऑल इन वन है। तब तक के लिए गुड बाय और मस्त रहिए। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो, बाकी चैनल को सब्सक्राइब तो करिएगा ही और शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि आप लोगों का आशीर्वाद ही review wallah के लिए सब कुछ है। Good bye, take care, thank you.